भाई आज का जो सेशन है ज़्यादा नहीं, सिर्फ 10 मिनट्स के लिए टोटल practice करवा रहा हूँ। Basic English में जो चीज़ें आती हैं, tenses, modal verbs, to be, to have, to have been, to have had और भी बहुत कुछ, कुछ इंपेरेटिव सेंटेंस भी आज मैं लूंगा। मैं चाहता हूं कि आप पूरी तरह से अटेंटिव हो जाए और सिर्फ मेरे साथ बोले और ट्रांसलेट करने की कोशिश करें। देखिए, मैं अगर आपसे टोटल practice की बात करूं तो Basic English में जिन चीज़ों की आपको अच्छी practice करनी है उसमें सबसे पहले आता है tenses. सेकंड आपको आने चाहिए 12 modal verbs. थर्ड आपको verb of to be and verb of to have की समझ होनी चाहिए कि भाई to be verb और to have verb क्या होती है। To be का मतलब होता है कुछ होना एंड to have verb का मतलब होता है किसी चीज का पास होना। जैसे आपने कहा मेरे पास कुछ आइडियाज है, I have some ideas, ये to have verb का है। To be verb आपने कहा वो मेरा दोस्त है, he is my friend, so this is the to be verb. इसके अलावा यहां पर मैं आपको आज जो बताने वाला हूं कुछ नया, वो to have been और to have had, इसको भी साथ में हम ले लेंगे। और कुछ इंपेरेटिव sentences, ऐसे sentences जिनमें आप किसी को ऑर्डर देते हो, किसी को कोई चीज सजेस्ट करते हो, वो भी आज हम डिस्कस करने वाले हैं। इन शॉर्ट 10 मिनट में टोटल practice सारे टाइप्स के sentences की। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो देखो पहले से ही यहां पर लिखे हुए हैं टोटल practice क्लास में आज हम पढ़ रहे हैं tenses. क्या पढ़ रहे हैं भाई? Tenses. देखो आपको क्या करना है, ये जो स्ट्रक्चर्स बने इन स्ट्रक्चर में एक टेंस को बोलना है। जैसे आपने कहा मैं पढ़ाई करता हूं, आप कोई काम करते हो तो आप क्या करते हो? मैंने कहा मैं पढ़ाई करता हूं तो आप English में कहोगे आई स्टडी। मैं English बोलता हूं आप कहोगे I speak English. मैं यहां आता हूं आप कहोगे आई कम हियर। मैं वहां जाता हूं आप कहोगे आई गो देयर। मैं English पढ़ाता हूं आप कहोगे आई टीच English. तो जो भी काम आप करते हो वो प्रेजेंट सिंपल टेंस में होता है। आप सबको बोलना है मेरे साथ। आ, मैं स्कूल जाता हूं, आई गो टू स्कूल। मैं समझता हूं आपकी प्रॉब्लम को, आई अंडरस्टैंड योर प्रॉब्लम। वह मेरी मदद करता है और मैं उसकी मदद करता हूं। He helps me and I help him. वह सुबह 6 बजे उठता है, he wakes up at 6 o'clock in the morning. वह रोज क्रिकेट खेलता है, ही प्लेज क्रिकेट डेली। अगर आप इसे नेगेटिव बनाते हैं ना student, so this is very important कि इसमें आपको पता होना चाहिए do not and does not का उपयोग करते हैं। Do not and does not के बाद आपको वी फाइव यूज नहीं करना है, सिर्फ वी वन यूज करना है, वो आपकी फर्स्ट फॉर्म। अच्छा, हमको सबको पता है वी फाइव हम लगाते हैं singular third person, he, she, it और नेम के साथ में। मैंने कहा वह दौड़ता है, ही रन्स। वह नहीं दौड़ता है, he does not run. This time we have to say run, not runs. Getting? वह तेज दौड़ता है, ही रन्स फास्ट। वह तेज नहीं दौड़ता है, he does not run fast. Fast is an adverb. Okay, now वह तेज दौड़ा, आ, ई और ए की मात्रा आती है। वह तेज दौड़ा, ही रन फास्ट। वह तेज नहीं दौड़ा, क्या कहोगे English में?
He did not run fast, वह तेज नहीं दौड़ा, he did not run fast. वह तेज दौड़ेगा, he will run fast. वह तेज नहीं दौड़ेगा, he will not run fast. वह वहाँ जाएगा, he will go there. वह यहाँ आएगा, he will come here. वह english सीखेगा, he will learn English. वह english बोलेगा, he will speak English. वह english बोल रहा है, जब आप कोई काम कर रहे हो ना तो उसके लिए आप इस टेंस को यूज करते हो। जैसे मैंने कहा वह english बोल रहा है, he is speaking English. वह कॉलेज जा रहा है, he is going to college. वह कॉलेज जा रहा था, रहा था, जब आप कोई काम कर रहे थे, मैंने कहा वह कॉलेज जा रहा था, he was going to college. वह कॉलेज जा रहा होगा, he will be going to college. वो कॉलेज जा चुका है, जब आप कोई काम कर चुके हो या आपने कर लिया है तो he has gone to college. वह sentences बना चुका है, he has made sentences. वह sentences बना चुका था, he had made sentences. और वह sentences बना चुका होगा, he will have made sentences. भाई आपको फिर बता दूँ मैं, अगर आप practice करो ना तो practice करते वक्त पूरा अटेंशन आपका practice पर होना चाहिए। ये नहीं कि सर, आ, मुझसे तो नहीं बनता, रोने लग गए, सर मैंने कोशिश करी। देखो जब practice करो ना तो अटेंटिव रहो, अपना 100% दो। एक सेंटेंस को पूरे 12 टेंस में हिंदी टू English स्पीडली बोलते आना चाहिए। मैं मैंने कहा वह दौड़ता ही रन, वो दौड़ा, ही रैन, वो दौड़ेगा, he will run, वो दौड़ रहा है, ही इज रनिंग, वो दौड़ रहा था, ही वॉज रनिंग, वो दौड़ रहा होगा, he will be running, वो दौड़ चुका है, ही हैज रन, वो दौड़ चुका था, ही हैड रन, वो दौड़ चुका होगा, he will have run, है ना। मैंने कहा वह सुबह से दौड़ रहा है तो he has been running since morning, वह सुबह से दौड़ रहा था, he had been running since morning, और वह सुबह से दौड़ रहा होगा, he will have been running since morning. अगर मैं आपसे इंटरोगेटिव सेंटेंस की बात करूँ तो इसमें do does, इसमें डिड, इसमें आगे आएगा विल, इसमें आगे आएगा इज एम आर, इसमें आगे आएगा वॉज एंड वर, इसमें आगे आएगा will सब्जेक्ट बी, इसमें आगे आएगा has and have. In short आपको यह समझना होगा कि सेंटेंस बन कैसे रहे। क्या आप दौड़ते हो? Do you run, क्या आप दौड़े? Did you run, क्या आप दौड़ोगे? Will you run, क्या आप दौड़ रहे हो? Are you running, क्या आप दौड़ रहे थे? वर यू रनिंग, क्या आप दौड़ रहे होंगे? Will you be running. आपको बोलना पड़ेगा फटाफट, क्योंकि मैंने बोला जब तक नहीं कोशिश करोगे तब तक नहीं सीखोगे। चलो, जब किसी काम को आप कर सकते हो तो वो बनता है कैन में। मैंने कहा मैं ये कर सकता हूँ, आई कैन डू दिस। मैं ये कर सकता था, बोलो आई कुड डू इट। मैं ये कर सका, आई कुड डू इट। मैं ये कर पाया, आई कुड डू इट। तीनों चारों सिचुएशन के लिए कुड। मैं ये कर सकूँगा, I will be able to do it. मुझे ये करना चाहिए, बोलो क्या बोलोगे? आई शुड डू इट। मुझे ये करना ही चाहिए, आई मस्ट डू इट। मुझे करना चाहिए, I ought to do it. मुझे करना पड़ता है, I have to do it. मुझे करना पड़ता था, I had to do it. मुझे करना पड़ेगा, I will have to do it. मैं english बोला करता था, I used to speak English. मुझे english बोलने की जरूरत है, I need to speak English. और मुझमें english बोलने की हिम्मत है, क्या बोलोगे? I dare to speak English.
मैं आपकी मदद कर सकता हूं, आई कैन हेल्प यू। मैं english पढ़ा सकता हूं, आई कैन टीच english. मैं english पढ़ा सका, आई कुड टीच english. मैं english पढ़ा सकूंगा, I will be able to teach English. मुझे english पढ़ानी चाहिए। जब हम किसी को कोई काम करने के लिए सजेस्ट करें कि आपको वहां जाना चाहिए, यू शुड गो देयर। आपको दूसरों की मदद करनी चाहिए, यू शुड हेल्प अदर्स। आपको दूसरों की मदद अवश्य करनी चाहिए, यू मस्ट हेल्प अदर्स। आपको दूसरों की मदद करनी चाहिए, you ought to help others. आपको दूसरों की मदद करनी पड़ती है या करनी है, क्या कहोगे english में? You have to help others. आपको दूसरों की मदद करनी पड़ती थी, you had to help others. आपको दूसरों की मदद करनी पड़ेगी, you will have to help others. आप दूसरों की मदद किया करते थे, you used to help others. आपको दूसरों की मदद करने की जरूरत है, you need to help others. और आप में दूसरों की मदद करने की हिम्मत है, you dare to help others. We have to speak back to back because the random practice, you know, uh, when we speak and we, when we talk with anyone in situational way, so we do not think कि हम अगला सेंटेंस क्या बोलने वाले हैं। तो जब आप स्पीडली बोलने की practice करते हो ना, तो आप सिचुएशनल english बोलने के बहुत करीब पहुंच जाते हो। आपके ब्रेन में जो भी डाटा है, आपने कहा मैं ऐसा कर, uh, मैं वहां जाता हूं, आई गो देयर, मैं वहां जा सकता हूं, आई कैन गो देयर, मेरे पास वहां जाने के लिए समय है, I have time to go there, मेरे पास सीखने के लिए समय है, I have time to learn, मेरे पास बोलने के लिए समय है, I have time to speak, मैं बोल सकता हूं, आई कैन स्पीक, मैं कोशिश कर सकता हूं, आई कैन ट्राई, मैं बोलने की कोशिश कर सकता हूं, आई कैन ट्राई टू स्पीक, आप बोलने की कोशिश कर सकते हो, यू कैन ट्राई टू स्पीक, है ना। इसी तरीके से अगला आपका है to be, to have, to have been, to have had और इंपेरेटिव सेंटेंस। भाई सब कुछ practice करना है विद इन टेन मिनट्स। मैंने कहा वो घर पर है, ही इज एट द होम। वह घर पर था, he was at the home, और वह घर पर होगा, he will be at the home. वह घर पर है, वह घर पर था और वह घर पर होगा, दीज वन, राइट। उसके पास समय है, ही हैज टाइम। उसके पास समय था, उसके पास समय था, ही हैड टाइम, और उसके पास समय होगा, ही विल हैव टाइम, ठीक है। ऐसे ही टू हैव बीन, मैंने कहा, अ, वह एक डॉक्टर है तो ही इज ए डॉक्टर। वह दो साल से एक डॉक्टर है, मतलब उसको डॉक्टर बने हुए दो साल हो चुके हैं। तो आप english में कहोगे he has been a doctor for two years, ठीक है। अ, आप जब इसका पास्ट बनाओगे कि वो दो साल से डॉक्टर था, तो आप बनाओगे he had been a doctor for two years, और वह दो साल से एक डॉक्टर होगा तो he will have been a doctor for two years. तो since oblique four, since oblique four plus time, है ना। ऐसे देखो मैंने कहा उसके पास एक कार है, ही हैज ए कार, उसके पास एक कार दो साल से है तो he has had a car for two years. उसके पास एक कार दो साल से थी तो he had had a car for two years, और उसके पास एक कार दो साल से होगी तो he will have had a car for two years.
ये इस तरीके से आपका बनता है। आप देख सकते हैं यहाँ हैज हैव हैड या हैड हैड और यहाँ विल हैव हैड का उपयोग हुआ है। तो भाई ये आपका to be हो गया, ये to Have हो गया, ये to Have बीन हो गया, ये to Have हैड हो गया। ओवरऑल आपको करना क्या है, you just have to make to make sentence back to back. जैसे आपने कहा मैं बिजी हूं, आई एम बिजी, मैं दस दिनों से बिजी हूं, क्या था आपके दिमाग में? तुरंत बोलो जल्दी फास्ट, मैं दस दिनों से बिजी हूं। I have been busy for ten days, मैं बिजी था, आई वॉज बिजी, मैं दस दिनों से बिजी था, टाइम लगा दिया आपने, I had been busy for ten days. मैं बिजी होऊंगा, आई विल बी बिजी, मैं कल बिजी होऊंगा, आई विल बी बिजी टुमारो, मैं दस दिन से बिजी होऊंगा तो I will have been busy for ten days. That is the way to practice. ऐसे practice करनी पड़ेगी भाई हमको। मैंने कहा मेरे पास एक कार है तो आई हैव अ कार, मेरे पास एक कार दस साल से है, I have had a car for ten years. क्या कहोगे? I have had a car for ten years. मेरे पास एक कार दस सालों से थी, I had had a car for ten years, और मेरे पास एक कार दस सालों से होगी तो I will have had a car for ten years. That is the way to practice. तो ये तरीका है to have and to have had का। अब इसके बाद लास्ट में हम लोग जो practice कर रहे हैं that is the imperative sentences. Okay, मैंने कहा इंपेरेटिव सेंटेंस में वहां जाओ, कम ऑन बोलना है सबको, सुनना नहीं है। वहां जाओ, गो देयर। वहां मत जाओ, जब किसी को कोई काम करने के लिए मना करते हैं तो डोंट गो देयर। वहां कभी मत जाओ तो कभी मत के लिए लगेगा नेवर, नेवर गो देयर। वहां हमेशा जाओ, हमेशा के लिए लगेगा ऑलवेज। वहां हमेशा जाओ तो english में क्या बनेगा? ऑलवेज गो देयर। चलो हम english सीखें, लेट्स learn english. चलो हम english बोलें, लेट्स Speak English. चलो हम खाना खाएं, लेट्स ईट फूड। sentences बनाओ, sentences बनाओ ना या ओ आए। sentences बनाओ क्या बोलेंगे? मेक sentences. sentences मत बनाओ, क्या कहेंगे? डोंट मेक sentences. sentences कभी मत बनाओ, कभी मत की english क्या होगी? नेवर मेक sentences. sentences हमेशा बनाओ, ऑलवेज मेक sentences. चलो हम कुछ नया सीखें, लेट्स लर्न समथिंग न्यू। चलो हम कुछ नया बोले, लेट्स स्पीक समथिंग न्यू। चलो हम दूसरों की मदद करें, लेट्स हेल्प अदर्स। चलो हम अपने आप को इंप्रूव करें, let's improve our self. So that is the way to speak. मैं चाहता हूं कि आप बैक टू बैक practice करके अपने आप को इस लेवल पर इंप्रूव कर ले कि you can translate any sentence confidently. चलो एक रैंडम practice करते हैं दो मिनट की, ध्यान देना। आ, मैं सुनता हूं, आई लिसन। मैं सुन सकता हूं, आई कैन लिसन। मुझे सुनना चाहिए, चाहिए मतलब शुड, आई शुड लिसन। मैं सुनने के लिए तैयार हूं, I am ready to listen. तैयार हूं, आई एम रेडी। सुनने के लिए टू लिसन, बोलने के लिए टू स्पीक, लिखने के लिए टू राइट। मैं वहां जाने के लिए तैयार हूं, I am ready to go there.
आपको वहाँ जाना पड़ेगा, you will have to go there. So that's called the practice. जब ऐसे आप practice करते हो ना तो कहीं ना कहीं आप अंदर, अपने अंदर एक अच्छा इंप्रूवमेंट फील करते हो। इसलिए मैं रिकमेंड करूंगा सारे के सारे स्टूडेंट्स को कि बेसिक english में tenses, modals, to be, to have, ये चार पांच चीजों की अच्छी practice कर लो यार। जितनी practice होगी उतना शानदार जानदार परफॉर्मेंस होगा आपका। आई होप आप समझ गए होंगे मैं क्या चाहता हूं।